भारते हस्तियों को सिर्फ फिल्म इंडस्ट्री में होने के लिए ही नहीं जाना जाता बलकि अभिनाय के अलावा उन्हें कई अन्य बिसनस के लिए भी जाना जाता है जी हाँ इंडस्ट्री के कलाकार अभिने के अलावा कई बड़े बड़े बिजनस में आगे बढ़ चुके हैं जिनमें एक बिजनस रेस्ट्रेंट चलाना भी है इंडॉस्ट्री में ऐसे कई मशूर कलाकार हैं जो कई देशों में फाइफ स्टार होटल के मालिक बने हुए हैं और उनके रेस्टोरेंट में अक्सर बड़े-बड़े सितारे ही नजर आते हैं इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको इंडॉस्ट्री के कुछ ऐसे कलाकारों से रूबरू कराने वाले हैं जो एक्टिंग के अलावा अपने रेस्टोरेंट बिजनस के लिए भी काफी मशूर है तो चलिए देर ना करते हुए जानते हैं कि आखिर कौन है वो कलाकार और सुन्दर संयोजन है वैभारतिय व्यंजिनों के लिए सुहाना नामक एक अन्य रेस्टोरेंट के मालिक भी है जहां ज्यादा तर चाइनीज भूजन ही मिलता है नमबर टू कुणाल देशमुक बॉलिवड के प्रसिद निर्देशक कुणाल देशमुक ने अपनी दो युग्यों के साथ पूने में एक रेस्टो बाग खोला है इसके अलावा तरिकाया भोजनाले नामक एक विशाल रेस्टोरेंट भी है जो दक्षिन एशिया में है जिसमें उत्कृष्ट आंत्रिक और आकर्षक प्रकाश प्रभाव है यह स्थान कई हस्तियों और वियंजन मिलते हैं नमबर 4 सुश्मिता सेन बंगाली मासी के रस्टोई के नाम से अब इनेतरी सुश्मिता सेन नेक रेस्टोरेंट खुला है बतादे कि पूर व ब्यूटी कुईन सुश्मिता को बंगाली वियंजनों से बहत प्यार है जिसके चलते हिन्होंने नवी प्रस्ट्रे के मशूर गाई का आशाभोसले जिनने किसे परिचे की कोई जरूरत नहीं इन्होंने दुबई, कुवेट और ब्रिटेन में एनराइस के लिए एक भार्तिय रेस्टोरेंट की स्थापना करके रेस्टोरेंट व्यवसाय में प्रवेश किया है जिसमें परोसा जाने वाला भोजन मसाले और सोगंद का एक सही मिश्रण है जो भार्तिय व्यंजनों का प्रतिनी दित्व करता है अर्जुन रामपाल बॉलिवुड के एक पॉपुलर अभी नीता है जिन्होंने नई दिल्ली के पॉश इलाके में फाइफ शार होटल में एक शानदार डिस रामपाल ने से साल 2009 में शुरू किया था अभी नेता डिनो मूरिया ने ग्रेप स्टेशन कैफे नामक एक रेस्टुरेंट खोला है जो भारत के उत्तर पश्चिम और पूर्वी हिस्सों में फैला हुआ है कैफे में लिप स्मैकिंग यूरोपिय व्यंजनों का कारे करती है डिनो अपने भाई निकोलो के साथ कैफे के मालिक है सलमान के भाई सोहिल खान मुंबई में रोयल्टी क्लब चलाते हैं जो पहले जहर नाम से जाना जाता था जब रोयल्टी क्लब में बदल गया है बताते कि पहले इसका मालिक आना हक बॉलिवुड की सबसे स्ट्राइलिश अविनेतरी शिल्पा शिटी के बास था लेकिन एक साल बाद ही सोहिल खान ने इसे शिल्पा शिटी से खरीट लिया ये जगा एक अंतराश्ट्रे मानक राग पब है ये कलब लगबग 10,000 वर्ग फीट में फैला हुआ है बॉलिवुड में एंटरी से पहले सुनिल शिटी, डाइनिंग बार और कलब H2O नामक रेस्टूरेंट के व्यवसाय में कादम रप चुके थे ये जगा वाटर स्पोर्ट्स और कैफी का एक सही मिश्रण है जो लोगों के लिए गेंड रहे हैं जिने वाटर स्पोर्ट्स के लिए एक सन्याय है लोग इस रेस्टूरेंट में अपनी स्वातकलियों को संतुष्ट करने के साथ साथ खुब आनन ले सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे की होटल रॉयल इन, ओपोजिट खार टेलिफोन एक्सचेंज, ओफ लिंकिंग रोड, खार मुंबई के सामने है उनका लॉंग आईलेंड, आइसची बेहद ही लोग प्रिया है बॉलिवोड के दिगज अभी नेता में से एक है, जिनोंने अपने अभी नए करियर में कई फिल्मों में काम किया हम में से बहुत कम लोग ही जानते हैं, लेकिन आज ये कई लगजरी होटलों के मालिक है इनके होटल का नाम मोनार्ग ग्रोप आफ होटल है, जिसमें तमिलनाडू के उटी में स्वांकी होटल और मैसूर, तमिलनाडू में मसीना गुडी शामिल है, बता दे के उटी के होटल में एक लेजर डिस्क थेटर भी है वेलन सभी पॉपुलर कलाकारों के रेस्टुरेंट में से आपको किसका रेस्टुरेंट सबसे अच्छा लगा, आप अमें उनका नाम कमिट बॉक्स में कमिट करके ज़रूर बताए और अकर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करे साथी बॉलिवोड इंडरस्ट्रे से जुड़ी और बे तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें